Welcome to all, myself Dr Haren. आज का जो हमारा लेक्चर है हम स्टडी करेंगे social life and polymorphism in termites, यानी हम Termites में Social life को पढ़ेंगे और Polymorphism यानी कास्ट सिस्टम को स्टडी करेंगे इन टर्माइट। इंट्रोडक्शन। अब देखिएगा कि इंट्रोडक्शन में हम सबसे पहले सोशल इंसेक्ट को हम डिस्कस कर लें कि एक्चुअली में सोशल इंसेक्ट किसे कहते हैं। अब देखिए, सोशल इंसेक्ट वो इंसेक्ट होते हैं जो कि क्या है, एक कॉलोनी का फॉर्मेशन करता है। नंबर फर्स्ट, कॉलोनी का फॉर्मेशन करता है। नंबर सेकंड क्या है कि उनमें Polymorphism होती है, Polymorphism होता है। इसके बाद नंबर थर्ड क्या है कि अगर आप देखें Polymorphism के बाद यानी वो क्या है, नेस्ट का भी फॉर्मेशन करता है। और भी कई सारे कैरेक्टरिस्टिक्स दिखाई देते हैं जिसमें क्या है, यानी पेरेंटल केयर भी हम देखते हैं। तो ये सारे जो भी कैरेक्टरिस्टिक किसी भी इंसेक्ट में हो तो इस, अ, उसी, उस इंसेक्ट को हम लोग क्या कहते हैं, सोशल इंसेक्ट कहते हैं। और सोशल इंसेक्ट पे जो हमारा Polymorphism होता है तो उस Polymorphism को हम कास्ट सिस्टम भी कहते हैं। तो इसमें डिवीज़न ऑफ लेबर होता है, यानी डिवीज़न ऑफ लेबर। अब इसमें क्या होता है कि जितने भी इंडिविजुअल होंगे वो हर इंडिविजुअल का एक अपना स्पेशलाइज्ड, अ, फंक्शन होता है जो कि वो किसी भी कॉलोनी में उस परफॉर्म, अ, फंक्शन को परफॉर्म करता है, जिससे और जो कि होता है किसके लिए, वेलफेयर ऑफ कॉलोनी के वेलफेयर के लिए वो फंक्शन को परफॉर्म करता है। अगर हम सोशल इंसेक्ट की बात करें, अगर एग्जाम्पल की बात करें, ये ज़्यादातर हमने देखा है एंट पे, Termites पे और बी और वॉस्प में ये हमने सोशल, अ, बिहेवियर को देखा है।
अगर हम कहें कि इंसेक्ट में दो ऑर्डर में हम स्पेशली हम क्या देखते हैं, आइसोपेट्रा ऑर्डर में जिसमें कि टर्माइट आता है, और जो कि हाइमेनोपेट्रा जो ऑर्डर है उसमें जनरली आता है बीज, वास्प और एंट आता है। इसी में हमें क्या दिखाई देता है कि सोशल बिहेवियर दिखाई देता है, यानी पॉलीमॉ और उनमें Polymorphism दिखाई दिया जाता है, इसीलिए हम इनको सोशल इंसेक्ट कहते हैं। अब सोशल इंसेक्ट में हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, जनरली सोशल जो बिहेवियर होता है वो कोऑपरेटिव ब्रूड केयर करते हैं, यानी जो भी उसमें ब्रूड होता है नेस्ट में उसको केयर करेंगे। Polymorphism होता है और Polymorphism को हम लोग कास्ट सिस्टम भी कहते हैं। Polymorphism के अलावा नेस्ट का फॉर्मेशन करता है, ये हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। नेस्ट के बाद हमने कहा कि Polymorphism में यानी डिवीज़न ऑफ लेबर होता है, डिवीज़न ऑफ लेबर होता है। ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है आइसोपेट्रा यानी जो Termites होते हैं और जो हाइमेनोपेट्रा, बीज, वास्प और एंट, इन सब में ये कैरेक्टरिस्टिक्स पाया जाता है। कास्ट सिस्टम में हम क्या देखते हैं कि जो रिप्रोडक्टिव्स होते हैं, जनरली जो रिप्रोडक्टिव्स होते हैं, ये जो रिप्रोडक्टिव्स मेल और जो फीमेल्स होते हैं, ये क्वीन और क्या होते हैं, किंग होते हैं किसी भी नेस्ट के। और जो क्या कहते हैं कि इसके अलावा जो वर्कर, सोल्जर, ये सारे दूसरे प्रिंसिपल कास्ट होते हैं किसी भी Polymorphism में यानी कास्ट सिस्टम में। अब हम स्पेशली इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे Social life in टर्माइट और Polymorphism को। और ये आपको पिक्चर में दिखाई दे रहा है, Termites इस तरीके से दिखाई देता है और ये Termites क्या है, ने नेस्ट बना रखा है और नेस्ट कहाँ है, ये सॉइल में नेस्ट है और सॉइल में नेस्ट बनाता है या तो ये क्या है, वुड में नेस्ट बनाता है। Termites, social life and polymorphism. अभी हम डिस्कस कर चुके थे कि जो Termites होता है ये क्या है, आइसोपेट्रा क्या है, ऑर्डर से बिलोंग करता है, ये एक Social life को शो करता है। इनमें हमने Polymorphism देखा है यानी कास्ट सिस्टम देखा है। कास्ट सिस्टम के बाद यानी ये क्या है, कॉलोनी का फॉर्मेशन करता है ये Termites. इसके अलावा अगर हम देखें कि ये जो Termites होते हैं ये क्या है, लाइट को डिसलाइक करता है, लाइट को पसंद नहीं करता, ये ज़्यादातर क्या है, अंधेरे में रहना पसंद करता है। और ये जो Termites होते हैं ये क्या है, नेस्ट को कंस्ट्रक्ट करते हैं या और जो नेस्ट को कंस्ट्रक्ट करने के लिए या तो सॉइल को यूज़ करते हैं या तो वुड को यूज़ करते हैं जनरली।
इसके अलावा जो ये नेस्ट इनका जो बना हुआ होता है वो एक तो इर्रेगुलर क्या होते हैं, उसमें चैम्बर होते हैं और गैलरीज होती है, जिसको हम टर्म, Termitaria कह, कहते हैं। Termitaria का मतलब होता है इर्रेगुलर चैम्बर और गैलरीज जो कि नेस्ट में प्रेजेंट होता है। इसके अलावा एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो Termites में हमने देखा है, Termites का जो इंटेस्टाइन है, Termites के इंटेस्टाइन में क्या है, एक प्रोटोजोआ पाया जाता है, यानी एक प्रोटोजोआ जो कि एक फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोआ है। ये क्या है, Termites के जो इंटेस्टाइन होता है, यानी ये इंटेस्टाइन उसमें सिम्बायोटिक कंडीशंस में रहता है। इस प्रोटोजोआ का जो नाम है उसको Trichonympha कहते हैं। अब ये Trichonympha क्यों इम्पोर्टेंट है Termites के लिए, क्यों इंटेस्टाइन में सिम्बायोटिक कंडीशंस में रहता है? जनरली क्या है कि जो हमारा Termites होता है वो सेलुलोज, उसके जो सेलुलोज होता है उसको ये क्या करता है, डाइजेस्ट नहीं कर सकता। और जो Termites का ज़्यादातर जो फूड होता है, मेजर फूड्स में, उसमें क्या होता है, हमारा ये सेलुलोज प्रेजेंट होता है और सेलुलोज को ये डाइजेस्ट नहीं कर सकता है। इसीलिए जो Trichonympha प्रोटोजोआ है ये सिम्बायोटिक कंडीशंस में इसके इंटेस्टाइन में पाया जाता है। इसके अलावा जो हमने देखा है Termites में दो टाइप का जो कास्ट सिस्टम पाया जाता है, यानी Polymorphism पाया जाता है। Polymorphism यानी डिवीजन ऑफ लेबर। तो अभी जो ये दो टाइप का जो कास्ट सिस्टम टर्माइट में पाया जाता है, फर्स्ट को हम कहते हैं Fertile castes और सेकंड होता है Sterile castes. अब हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे Fertile castes को, जिसको हम Sexual castes भी कह देते हैं। तो नंबर फर्स्ट जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं, यानी Sexual castes और Fertile castes को हम डिस्कस करने जा रहे हैं। ये जो Fertile castes होता है और जो Sexual castes होता है, ये थ्री टाइप्स के होते हैं। नंबर फर्स्ट जिसको हम कहते हैं Macropterous, जिस Macropterous जो कि लार्ज विंग्ड फॉर्म्स होते हैं, यानी ये ऐसे Termites होते हैं जिनके विंग्स क्या होते हैं, बहुत ही लार्ज होते हैं, उनको Macropterous कहते हैं। दूसरा Brachypterous, ये दूसरे टाइप का क्या है, Termites होता है जो कि फर्टाइल्स होते हैं और ये जो Termites होते हैं Brachypterous, इसका जो विंग्स होता है वो क्या होता है, शॉर्ट विंग्स होता है। इसके अलावा एक थर्ड टाइप का और क्या है कि Fertile castes होता है, बट इसका जो सेक्सुअल ऑर्गन होता है वो अच्छी तरीके से डेवलप नहीं होता है, जिसको हम कहते हैं एपिट्रस। और एपिट्रस क्या होता है, विंगलेस होता है, इसमें बिल्कुल ही विंग्स नहीं होता है प्रेजेंट।
आइए अब हम इस थ्री टाइप्स के जो फर्टाइल कास्ट है उसको हम डिस्कस करते हैं, जिसमें सबसे फर्स्ट है मैक्रोपिट्रस, जिसे हम डिस्कस करने जा रहे हैं। ये मैक्रोपिट्रस है। मैक्रोपिट्रस क्या होता है? रॉयल कपल होता है। रॉयल कपल यानी किसी भी नेस्ट में क्या है कि रॉयल कपल प्रेजेंट होगा, और वो जो रॉयल कपल होगा वो या तो क्वीन होता है या किंग होता है, इन्हीं को रॉयल कपल कहा जाता है। और इस रॉयल कपल के पास क्या प्रेजेंट होता है? लार्ज विंग्ड प्रेजेंट होता है, यानी विंग्स प्रेजेंट होता है। और विंग्स इतने लार्ज होते हैं कि वो क्या करते हैं, एक्सटेंड कर जाते हैं, क्या है, हिंड, यानी पीछे की तरफ बिल्कुल उसके बॉडी से भी पार हो जाता है, इतना साइज में बड़ा होता है विंग। दूसरा है कि ये जो मैक्रोपिट्रस है यानी लार्ज विंग्ड Termites है, इसमें खासियत क्या होती है कि इन में क्या होता है, कंपाउंड आईज पाया जाता है। तो कंपाउंड आईज। दूसरा है कि इसका जो कलर क्या होगा, ब्लैक, ब्राउन और येलो कलर का काइटिनाइज्ड क्या है, बॉडी होती है। दूसरा है कि इसमें क्या है, ओसिलाई प्रेजेंट होता है। ओसिलाई को हम क्या कहते हैं, कई बार सिंपल आई भी बोल देते हैं, सिंपल आई। अब ये जो सिंपल आई होता है, ये क्या होता है कि ये जनरली क्या होता है कि सिंपल आई सिंगल लेंस का होता है, लेंस प्रेजेंट होता है उसमें, और एक किसी टाइप का क्या है, इमेज का फॉर्मेशन नहीं करता है, नो इमेज। और बस ये क्या कर सकता है, लाइट को क्या कर सकता है, परसीव कर सकता है, लाइट को क्या है, परसीव कर सकता है। इसके अलावा जो कंपाउंड आईज भी प्रेजेंट होता है, बट ये कंपाउंड आईज क्या है, इमेज को क्या है, फॉर्म कर सकता है, इमेज का फॉर्मेशन कर सकता है। और ये इमेज क्या है, टू टाइप्स का होता है। एक तो सुपरपोजिशन कहा जाता है एक इमेज को, और दूसरा जो इमेज होता है उसको क्या कहा जाता है, ए पोजीशन इमेज कहा जाता है। इसके बाद इसके एक कुछ और कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, जो ये जो किंग होता है, ये किंग यानी जो मेल होता है, इसका मेन काम क्या होता है, जो क्वीन होती है उसको क्या है, फर्टिलाइज करने का मेन काम है। और क्वीन का जो मेन काम होता है कि ओनली ये क्या है, एग को ले करती है। और किसी भी नेस्ट में यानी कॉलोनी में अगर हम देखें कि Termite की कॉलोनी में वहाँ पे या तो क्या होगा, सिंगल रॉयल कपल प्रेजेंट होता है, बट स्वार्मिंग के टाइम पे यानी स्वार्मिंग के टाइम पे क्या होता है कि जब नेस्ट का डिवीज़न हो जाता है, यानी नेस्ट क्या करता है कि डिवाइड हो जाता है, यानी रॉयल जो कपल होता है मेल और जो फीमेल होता है रिप्रोडक्टिव, जिसे हम किंग और क्वीन कहते हैं, वो अगर नेस्ट को छोड़ के चले जाए और साथ में कुछ क्या है Workers Termites को भी अपने साथ लेके जाते हैं, तो क्या होता है कि वहाँ पे क्या है दूसरी क्या है सेकेंडरी Termites प्रेजेंट होती है, रॉयल कपल जिसे हम कहते हैं, वो इनकी जगह ले लेता है। अब इसे हम फिगर में समझने की कोशिश करते हैं कि मैक्रोपिट्रस यानी जो रॉयल कपल रॉयल कपल यानी लार्ज विंग फॉर्म कौन-कौन से होते हैं। तो आप सबसे पहले यहाँ देख रहे हैं जो यहाँ विंग्ड रिप्रोडक्टिव लिखा हुआ है, तो ये जो विंग रिप्रोडक्टिव होता है या तो क्वीन होगा, क्वीन होगा या तो किंग होगा। अब ये आप देख रहे हैं कि इसमें क्या है कि जो इनके विंग्स होते हैं वो कितने लार्ज हैं, वे विंग्स एकदम बॉडी के पीछे की तरफ चले गए हैं ये विंग्स, तो यानी बहुत ही लार्ज विंग्स इसमें पाए जाते हैं। दूसरा है कि इसको हम बिना विंग्स के अगर देखें या बिना विंग्स के हम देखें, ये जो प्राइमरी किंग लिखा हुआ है और जो प्राइमरी क्वीन लिखा हुआ है विदाउट विंग्स है, आ, हम आपको समझाने के लिए दिखा रहे हैं विदाउट विंग्स है। ये क्या होता है कि प्राइमरी इनको कहा जाता है किंग और क्वीन, इसलिए क्योंकि इनके अलावा जो दूसरे सेकेंडरी क्वीन और किंग भी प्रेजेंट होते हैं। जब ये प्राइमरी किंग और जो क्वीन है अगर नेस्ट को छोड़ के चले जाए यानी कॉलोनी को छोड़ के चले जाए, तो ये जो सेकेंडरी जो क्वीन और जो किंग होगा वो इनकी जगह ले लेते हैं। तो हम अब यहाँ डिस्कस कर रहे हैं कि विदाउट विंग्स के ये जो प्राइमरी किंग है क्वीन कैसे दिखाई देता है। तो हमेशा हम देखते हैं कि जो फीमेल होती है, फीमेल यानी जो आपका क्वीन होता है प्राइमरी क्वीन, ये हमेशा प्राइमरी किंग से क्या है साइज में बड़ी होती है और इनको रिप्रोडक्टिव्स भी कहा जाता है। इसके बाद हम सेकेंड टाइप का फर्टाइल कास्ट को डिस्कस करते हैं। जो सेकेंड टाइप का जो फर्टाइल कास्ट है, आ, ये फर्टाइल कास्ट को कहा जाता है ब्रैकीपिट्रस। और ये जो ब्रैकीपिट्रस होता है इसको हम कहते हैं शॉर्ट विंग्ड फॉर्म कहा जाता है। अब ये शॉर्ट जो विंग फॉर्म्ड है इसको हम सेकेंडरी, सेकेंडरी किंग और क्वीन कहते हैं, जो कि हम यहाँ फिगर में देख सकते हैं ये।
अब इसमें क्या होता है, जो ये सेकेंडरी यानी सप्लीमेंट्री का मतलब ही क्या है, सेकेंडरी रॉयल कपल है, यानी किंग और क्वीन की बात कर रहे हैं। इसमें क्या होता है कि जो विंग्स होते हैं जनरली क्या है, वेस्टिजियल होते हैं, वो किसी फ्लाई में हेल्प नहीं करते हैं। दूसरा है कि ये पैडेड लाइक होते हैं। दूसरा है कि जो इनका जो बॉडी होता है as compare to the primary king और प्राइमरी क्वीन की बात करें जो कि रॉयल कपल है, उनके बॉडी ज़्यादा काइटिनाइज्ड होता है। बट यहाँ क्या होता है कि ब्रैकिपिट्रस में जो शॉर्ट विंग्स होते हैं वो ज़्यादा काइटिनाइज्ड नहीं होता है और जो बॉडी होती है आ, वो आ, उस बॉडी में क्या है कि ज़्यादा हम देखेंगे प्ले कलर का बॉडी होता है। दूसरा है कि इसमें क्या है, कंपाउंड आईज क्या है, बहुत ही स्मॉल पाया जाता है। और अभी हम पहले ही कह चुके हैं कि जब ये सप्लीमेंट्री यानी ये जो रॉयल कपल है, जब स्वार्मिंग के टाइम पे यानी जब आपका जो नेस्ट का डिवीज़न हो रहा होता है, तो अगर प्राइमरी किंग और क्या है आपका क्वीन, ये क्या करते हैं कि नेस्ट को छोड़ के चले जाते हैं, तो उनकी जगह ये ब्रैकिपेट्रस यानी शॉर्ट विंग्ड जो भी सेकेंडरी क्वीन और किंग होते हैं, इनकी जगह ले लेते हैं। आइए इसको पिक्चर में समझने की कोशिश करते हैं। ये एक पिक्चर आपको जो दिखा रखा है इस समय, इस पिक्चर में आप देख रहे हैं कि ये क्या है, एक क्वीन है जिसको सेकेंडरी क्वीन कहा गया है। ये ब्रैकीपिट्रस है जिसका शॉर्ट विंग है। आप यहाँ देख रहे हैं कि ये जो विंग्ड है ये पैडेड लाइक है और ये क्या है, वेस्टिजियल है। और दूसरा है, हमने कहा था कि इसकी बॉडी में क्या है, कहीं पे भी आपको यहाँ पे शॉर्ट काइटिनाइज्ड होता है, ज़्यादा काइटिनाइज्ड नहीं होता है इसकी बॉडी। दूसरा है कि जो इसका कलर होता है प्ले येलो प्ले कलर का होता है। दूसरा है कि जो यहाँ पे आपको यहाँ कंपाउंड आई दिखाई दे रहा है, ये बहुत ही स्मॉल कंपाउंड आई होता है। सेम ऐसे ही सेकेंडरी किंग होता है, बट उसका साइज इससे छोटा होता है। अब हम थर्ड टाइप का फर्टाइल कास्ट को यानी Sexual castes को डिस्कस करने जा रहे हैं। तो ये जो थर्ड टाइप है, इसको हम एपेट्रस बोलते हैं और दूसरा इसको हम विंगलेस फॉर्म भी बोलते हैं। अब ये जो एपेट्रस और विंगलेस फॉर्म है, ये क्या है कि रेयर है, जिसको हम प्रिमिटिव स्पीसीज भी बोल देते हैं। ये जनरली हमारे जो कॉलोनी है उसमें रेयर होते हैं। इनके पास क्या होते हैं, विंग प्रेजेंट नहीं होते हैं।
और दूसरा है कि बॉडी क्या है, कलरलेस होता है और इनके पास जो कंपाउंड आई होता है, कंपाउंड आईज की बात कर रहे हैं, वो वेस्टिजियल होता है। दूसरा है कि ओसिलाई प्रेजेंट नहीं होता है। ओसिलाई जो हमने कहा था कि सिंपल आई होता है, वो बिल्कुल प्रेजेंट नहीं होता है। और क्या होता है, ये पुअरली डेवलप्ड सेक्स ऑर्गन होता है और ये जनरली देखने में क्या है, वर्कर की तरह दिखाई देता है। आइए हम इसे पिक्चर में समझने की कोशिश करते हैं। जो एपिट्रस है जनरली ये वर्कर की तरह दिखाई देता है। तो हमारा वर्कर क्या है, इस तरीके से दिखाई देता है वर्कर। इसके बाद हमने कहा था कि वर्कर में ये विंगलेस होता है, तो वर्कर में भी क्या है, विंग्स प्रेजेंट नहीं होते। आप देख रहे हैं कि इनकी बॉडी में कहीं पे भी विंग्स प्रेजेंट नहीं है। दूसरा है कि ये क्या है, बॉडी जनरली कलरलेस होता है, बट वर्कर का हल्का सा येलो ही कलर दिखाई देता है। दूसरा, आप इनके जो हेड रीजन में आप देख सकते हैं कहीं पे भी आपको क्या है कि आईज नहीं दिखाई दे रहा है, तो कहीं पे भी आईज नहीं दिखाई दे रहा है, यानी कंपाउंड आईज प्रेजेंट नहीं होता है। और सेक्स ऑर्गन क्या होते हैं, ये पुअरली डेवलप्ड होते हैं, तो यानी ये वर्कर की तरह दिखाई देता है। अब हम दूसरे कास्ट सिस्टम की बात कर रहे हैं जिसको हम Sterile कास्ट बोलते हैं। तो Sterile कास्ट यानी हमको पता है कि ये नॉन रिप्रोड्यूसिंग फॉर्म है, यानी फर्टिलाइज्ड नहीं होते हैं ये, या फर्टिलाइजेशन नहीं करते हैं। दूसरा है कि इनका क्या है कि जितने भी Sterile कास्ट होते हैं उनमें आई प्रेजेंट नहीं होता है, ना तो सिंपल आई यानी ओसिलाई, ना तो कंपाउंड आई, दोनों ही प्रेजेंट नहीं होते हैं। दूसरा है कि ये क्या है, कलरलेस होते हैं कई बार, बट फिर भी आ, क्या है, हल्का सा येलो ही प्ले कलर में दिखाई देता है। इनमें विंग्स प्रेजेंट नहीं होते हैं, ये विंगलेस होते हैं। और जो सेक्स ऑर्गन होते हैं वो रूडिमेंट्री होते हैं, सेक्स ऑर्गन हमारे रूडिमेंट्री होता है। इन्हीं को हम Sterile कास्ट बोलते हैं। Sterile caste generally three types के कास्ट सिस्टम में बटा हुआ होता है। पहला जिसको हम कहते हैं वर्कर, दूसरा जिसे हम सोल्जर कहते हैं, और जो थर्ड है नेस्यूट, हम जिसे नेस्यूट बोलते हैं। ये थ्री टाइप का कास्ट सिस्टम होता है जो कि Sterile कास्ट होता है। अब आइए हम फर्स्ट टाइप के caste system, sterile caste system को डिस्कस करते हैं। जो फर्स्ट टाइप का है वो हमारा है वर्कर। अब जो वर्कर होता है या तो Dimorphic होगा या तो Trimorphic होगा। Dimorphic यानी टू टाइप का, Trimorphic यानी थ्री टाइप्स का होता है। बट जनरली हम क्या देखते हैं कि ये टू टाइप का ही होता है। तो अगर ये टू टाइप होगा तो एक क्या होगा, थोड़ा सा लार्ज होगा और दूसरा इससे स्मॉल होगा।
बट कई बार क्या होता है, हमने कहा कि ये Trimorphic भी होता है, तो Trimorphic में क्या होगा कि एक लार्ज होगा, दूसरा इसके बीच में क्या होगा, इंटरमीडिएट होता है, और थर्ड क्या होता है, स्मॉल, यानी ये थ्री फॉर्म में पाए जाते हैं। इसके बाद जो, जो वर्कर होते हैं, इन वर्कर का क्या मेन जो फंक्शन होता है किसी भी कॉलोनी या नेस्ट पे, पहला काम क्या होता है कि जो एग होते हैं, जो कि क्वीन ने जो एग ले किया है उसको क्या है, उसका लुक करना है, यानी उनका केयर करना है। अगर नेस्ट में किसी भी टाइप से क्या है कि नेस्ट थोड़ा सा टूट गया है, बिगड़ गया है, तो उसको रिपेयर करने का और कंस्ट्रक्ट करने का काम भी क्या है, वर्कर Termites का होता है। दूसरा है कि इनका और एक मेन फंक्शन क्या है कि ये क्या करते हैं, फूड को क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं, यानी फूड को कलेक्ट करते हैं। दूसरा ये इसको फीड कराते हैं, किसको, जो सोल्जर होते हैं उनको फीड कराते हैं, या तो जो नीम्फ होता है उसको फीड कराते हैं, या तो रॉयल कपल्स, यानी जो कि हमारा फर्टाइल मेल और फीमेल है, जिसे हम किंग और क्वीन की बात कर रहे हैं, ये जो इनको क्या है, फीड कराने का काम होता है। तो आइए हम देखते हैं ये पिक्चर में कैसे दिखाई देता है। ये हमारा क्या है, वर्कर टर्माइट है। आप वर्कर टर्माइट में देख रहे हैं किसी भी टाइप का क्या है, विंग्स यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है। दूसरा है कि इनके हेड रीजन में कोई भी कंपाउंड आईज प्रेजेंट नहीं है। तो इस टाइप का ये दिखाई देता है। इसके बाद जो हमारा Sterile कास्ट होता है, वो दूसरा टाइप का Sterile कास्ट जिसको हम सोल्जर बोलते हैं। ये सोल्जर क्या होते हैं, जो वर्कर Termites होते हैं उनसे क्या होता है, थोड़ा सा क्या होता है, साइज में बड़े होते हैं। तो बड़े होते हैं और क्या है, ये भी दो फॉर्म में पाया जाता है, दो फॉर्म में पाया जाता है या तो थ्री फॉर्म में पाया जाता है, जिसको हम Dimorphic बोलते थे या Trimorphic. यानी अगर टू फॉर्म में पाया जाएगा तो एक लार्ज होगा, एक होगा स्मॉल, और थ्री फॉर्म में मिलेगा तो हम एक को क्या कहेंगे, एक को कहेंगे स्मॉल, एक को कहेंगे इंटरमीडिएट फॉर्म, एक थर्ड को हम कहेंगे लार्ज। ये तीन फॉर्म में अगर मिला तो इस तरीके से होता है। इसके बाद इस जो सोल्जर जो Termites होता है, इसकी एक खासियत होती है।
सेरिएटेड इसका जो मैंडिबल्स होता है वो सेरिएटेड मैंडिबल्स होता है, यानी एक तरीके से वी शेप में होता है। और ये जो वी शेप में सेरिएटेड मैंडिबल्स होता है ये इसके हेड में प्रेजेंट होता है। हेड यानी स्क्लेरोटाइज्ड जो हेड होता है वहां पे प्रेजेंट होता है। तो इसका मेन फंक्शन क्या है जो ये सेरेटेड मैंडिबल्स होता है कि अगर कोई भी जो इंट्रोड्यूड इंट्रोड्यूडर्स होते हैं वो क्या करते हैं, अगर नेस्ट में इंटर करने की या कॉलोनी में इंटर करने की कोशिश करते हैं तो उनको किल करने का काम होता है इनका। आइए हम इसको पिक्चर में समझने की कोशिश करते हैं। तो ये ये जो आपको दिखाई दे रहा है पिक्चर में, ये इसे हम सोल्जर Termites बोलते हैं। आप सोल्जर Termites की हमने अभी खासियत क्या बताई है कि इनका जो हेड रीजन है, हेड रीजन में आपको ये जो दिखाई दे रहा है, ये जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है, तो ये जो स्ट्रक्चर है इसी को सेरेटेड मैंडिबल्स बोलते हैं, जो कि एक तरीके से हम देख रहे हैं कि वी शेप में होता है। और इन्हीं की मदद से क्या करता है, जो भी इंट्रोड्यूसर्स होते हैं उनको क्या करता है, किल करने का काम करता है। इसके बाद जो थर्ड टाइप का क्या होता है, Sterile कास्ट होता है। तो वो थर्ड टाइप का Sterile कास्ट जिसको हम नेस्यूट बोलते हैं या तो प्रोसाइडेंस बोल देते हैं। तो ये नेसूट्स जो होते हैं, हमने देखा है कि ये जो नेस्यूट्स होते हैं इनका जो हेड होता है वो थोड़ा सा लार्ज होता है और इनके जो हेड में क्या होते हैं, जो वेस्टिजियल मैंडिबल्स प्रेजेंट होता है और जो Rostrum होते हैं, Rostrum यानी ये Rostrum, वहाँ पे एक ग्लैंड प्रेजेंट होता है, फ्रंटल ग्लैंड उसके टिप्स में प्रेजेंट होता है। वो क्या करता है, उसकी मदद से, इस फ्रंटल ग्लैंड की मदद से जिसको हम Rostrum बोल रहे हैं, एक क्या कहता है कि स्टिकी मटेरियल को जेट की स्पीड से क्या होता है, आ, किसी भी जो इंट्रोड्यूसर्स होते हैं उसमें क्या करता है, फेंकता है। इस स्टिकी जो मटेरियल की वजह से क्या होता है, जो इंट्रोड्यूसर्स होते हैं वो या तो मर जाता है या तो उनकी जो बॉडी होती है क्या होती है, वो डिसॉल्व हो जाता है। तो ये क्या कई बार जो हायर Termites होते हैं, तो हायर Termites में यानी हायर स्पीसीज की अगर हम बात करें तो उनमें सोल्जर की जगह क्या होते हैं, ये नेस्यूट्स होते हैं। तो इसे आइए हम पिक्चर से समझने की कोशिश करते हैं। ये जो आपको पिक्चर दिखाई दे रहा है तो ये पिक्चर क्या है, थर्ड टाइप का जो कास्ट है, सॉरी जो थर्ड टाइप का Sterile castes है उसको Nasutes बोलते हैं। तो आप ये देख रहे हैं कि इस वाले, इसको हम क्या कहते हैं, Rostrum बोलते हैं। इस Rostrum की मदद से क्या है, स्टिकी, स्टिकी क्या है, मटेरियल को क्या है प्रोड्यूस करता है, मटेरियल को प्रोड्यूस करता है जो कि किसी भी जो आपके जो इंट्रोड्यूसर्स होते हैं, इंट्रोड्यूडर्स को क्या करते हैं, ये किल कर देते हैं या तो उनकी बॉडी को डिसॉल्व कर देते हैं। I hope आप सभी को ये लेक्चर समझ में आया होगा, जहां हमने डिस्कस किया कि Social life क्या होती है, सोशल Termites का जो आ, हमने कास्ट सिस्टम को डिस्कस किया। तो आप लोगों को ये लेक्चर समझ में आया होगा। Thank you.